ट्राइंगल थेरी औफ एंजाइटी, नर्वसनेस और डिपरिशन इसे समझते हैं आज, आज का विश है ट्राइंगल थेरी, जी आप फिर से वही थेरी, वही ट्राइंगल फिर लेके आया हूँ, आपकी समझ बढ़ाने के लिए कि यदि आप एंशिस है तो ठीक है, यदि आ आप नर्वस है, वहाँ तक ठीक है, लेकिन नर्वसनेस से डिपरिशन पे मच जाएए, कैसे? तो आएए इस ट्राइंगल थेरी और अफ एंजाइटी, नर्वसनेस और डिपरिशन को समझने से पहले एक कॉंसेट समझते हैं, जो इसको उजागर करता है, वो है स्ट्रेस, बहुत बार आपने देखा होगा, सुना होगा, आपके परिवार में खुद आफिस जाते हैं, बिजनस करते हैं, वो स्ट्रेस टाउट होते हैं, अपने काम के विशे में या घर पे भी बहुत बार काम बढ़ जाता है, तो आप अपके मम्मी या आपकी बहन या आपकी लिया, dance कर लिया, music सुन लिया, ऐसे बहुत सारी चीज है जिसका निवारन है, जिसका निवारन है वो response कहलाता है, इसलिए stress एक ऐसा factor है जो responsive nature का कहलाता है, लेकिन stress अगर responsive है तो anxiety नहीं है, anxiety, मान लीजे कि हम लोग natural self being जैसे भी हैं, हम बहुत unique इसलिए कहलाते हैं क्योंकि हम हम अलग है, हम अलग कैसे हैं, या तो हम height में ज़्यादा है, या कम है, या dark skin है, या fair skin है, या हमारी चेहरे की texture अलग है, हम चश्मा पहनते हैं, हमारे बाल की बनावट और उसके texture अलग है, हमारी कड़ काठी अलग है, ये natural self being है, ये हमें अपने आप आईने में देखकर य जागर है, तो हमें इसे कोई problem नहीं है, लेकिन बाहरवाला यदी इसे observe करता है, और यदी हमने इसे मन में बान लिया, ये एक सोच है, ये एक physical component है, physical component को यदी हमने बहुत seriously ले लिया, तो ये emotional component बन जाता है, जिसे हम nervousness के रूप में पैचानते हैं, तो बाहरवाला यदी क कहता है कि आप नाटे हैं, आप डाक स्किन हैं, आप स्पेकी हैं, आप बाल्ड हैं, आप कुबडे हैं, मतलब अलग-अलग जो भी आपका वेक्तित हो है, आपकी personality है, उस पे यदी कोई उठाता है और आप चिड़ते हैं, और आप चिड़ते हैं, ऐसा बाहर देखा जाता ह हैं, और उन्हें देखा, तो वो आपको और चड़ाते हैं, और चड़ाते हैं, तो आप इसे मानसिक तोर पे लेके चाते हैं, याने emotional component पे तबदील करते हैं, physical component को, वो nervousness कहलाता है, मेरे खाल से वो यदी आप control कर पाए, emotional component को अंदर ना ले, और आप खुद के बारे में य फोकस कीजिएगा, लेकिन आप जागरू के और खुद पर हस सकते हैं, मान लीजिए, अगर आप डाक स्केन है या स्पेकी है, तो क्या फर्पड़ता है, हस लीजिए अपने अपर, हस लेंगे तो लोग आप पे हसना बन कर देंगी, आप साइकी पे आ गया, तो आप इसे disturbed ह अगे होंगे, तो disturbed ना होईए, और यदि disturbed हो रहे हैं, तो इसे आप वेवार पे मतलाईए, अगर आप वेवार पे लेके आते हैं, तो डेफिनिटली आप डेपरेशन की तरफ जा रहे हैं, एक physical component जो emotional component पे तबदील होता है, और वो behavior component पे आता है, तो वो depression कहलाता है, मेरा theory of, जो triangle theory of anxiety, nervousness and depression है, वो सिर्फ और सिर्फ इस बात की तरफ ध्यान दिलाता है, कि stress एक responsive nature का होता है, तो उसे respond करके ठीक किया जाता है, कैसे conscious रहे है, सचेत रहे है, उजागर रहे है, और वास्तविकता को समझेए, तो आप इसका निवारन हमेशा पा लेंगे, इसका solution लेंगे, लेकिन यदि आप physical component को emotional component बनाते हैं, और उसे आप behavior मेलाते हैं, तो आप depressive कहलाएंगे, जो मैं चाहता हूँ कि आप बहुत आसानी से टाल सकते हैं, अगर triangle theory of anxiety, nervousness, depression आपकी समझ बढाती है, तो एक बात तो समझ लीजे, क्योंकि आप जैसे हैं, वैसे बहुत ख अच्छे हैं, आप जैसा और कोई नहीं है, जो आपकी खूबी है, उस पर ध्यान दीजिए, और उसको focus करके आगे बढ़िए, अटक मच जाईए, उमीद करता हूँ कि मेरी ये theory आपको पसंद आई होगी, और यदि ये पसंद आई है, तो इसे तमाम उन लोगों के साथ ब की खूबसूरती आपके अंदर है, दूसरों की नजरी से मत देखिए, फिजिकल कॉंपोनेंट को मेंटल कॉंपोनेंट या फिर साइकी एमोशनल कॉंपोनेंट पर मत लीजिए, डिपरेशन बिलकुल मत लीजिए, क्योंकि जैसा ये समय अच्छा समय नहीं रहता है, वैसा ये समय भी नहीं रहेगा, और एक समय ऐसा भी आएगा, जब हम और आप खुश रहेंगे, और इस जीवन को बड़े अच्छे ढंग से जी रहे होंगे, यदि आपको मेरी ये ट्राइंगल थेयरी आफ एंजाइटी, नर्वसनेस और डिपरेशन समझ में आई, तो क्रिपया तमाम लोगों तक ये बात पहुँचाए और उन्हें मदद कीजिए समझने में, ताकि कम से कम लोग डिपरेशन का शिकार हो, धन्यवाद